विद्यार्थी मित्रों नमस्कार। आज हम hindi में आगे का लेसन देखने जा रहे हैं जिसका नाम है Sudha Murti. यह एक संकलित पाठ है और एक चरित्र Sudha Murti जो है उनके बारे में, जिसे हम दूसरा या तो रेखा चित्र प्रकार का ये पाठ है जो हम पढ़ने जा रहे हैं। इसमें Sudha Murti के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी दी गई है हमें कि उन्होंने क्या पढ़ाई की, किस तरह से अपने जीवन के क्षेत्र में आगे बढ़ी और सामाजिक सुधार के लिए उन्होंने क्या-क्या प्रयत्न किए। इन सब के उनके इन, इन कार्यों के बारे में इसमें हमें जान थोड़ी बहुत जानकारी दी गई है, इसलिए इसे संकलित कहा जाता है, या तो जिसे हम english में एडिटोरियल कहें। और इसमें जो बहुत महत्वपूर्ण बात है कि छोटी-छोटी कई चीज़ें हैं जो इसमें ध्यान रखने लायक है, क्योंकि किसी भी प्रकार का छोटा प्रश्न एमसीक्यू टाइप का या तो फिर इन the blanks का रिक्त स्थान की पूर्ति करो, ये इसमें से बन सकता है। इसलिए मैं पूरा पाठ हमेशा की तरह पढ़ूंगा, साथ-साथ पैराग्राफ वाइज आपको समझाते भी जाऊंगा। आप ध्यान से सुनिए। तो शुरू करते लेसन नंबर 1, Sudha Murti. Sudha Murti महिलाओं के लिए प्रेरणा मूर्ति है। इस पाठ में Sudha Murti ने यह सिद्ध करने का प्रयास किया है कि स्त्रियों के लिए कोई कार्य असंभव नहीं है। उन्होंने इंजीनियर के रूप में कार्य किया, बाद में संशोधन, तकनीकी क्षेत्र, चिकित्सा, लेखनी, लेखन के क्षेत्र में बड़ा योगदान दिया। महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में आपका योगदान महत्वपूर्ण है। इस पाठ में स्त्रियों के लिए कार्य क्षेत्र की कोई सीमा नहीं है तथा वे हर कार्य में कुशलता प्राप्त कर सकती है, इस बात पर ज़्यादा जोर दिया है। इस कृति का यह संदेश है कि जाति और लिंग के बीच कोई भेदभाव न रखा जाए। तो आज भी हम देख रहे हैं कि समाज में किस तरह से लिंगभेद किया जाता है। पुरुषों के हिसाब से स्त्रियों को थोड़ा कमज़ोर माना जाता है, तो कुछ एक क्षेत्रों में उन्हें वो स्थान नहीं मिलता जिसकी वो हकदार होती है। तो उसके लिए Sudha Murti ने जो लड़त की थी उसकी यहाँ पर बात है। छोटी लड़त माने जो उस एक साधिकार, अपना अधिकार जताया था कि मैं एक इंजीनियर के रूप में काम कर सकती हूँ, कहीं भी कितने भी पुरुष साथ में काम करते हो मैं भी उनके साथ काम कर सकती हूँ, लिंग भेद रखने की कोई बात नहीं है। और उन्हीं के माध्यम से आज हम देख रहे हैं कि हजारों लड़कियां कारखानों में काम कर रही है। नहीं तो पहले कारखाने का क्षेत्र स्त्रियों के लिए माना नहीं जाता था और ऐसे कई क्षेत्र थे।
संरक्षण के क्षेत्र में स्त्रियां नहीं थी, लेकिन आज है। आज हम देख रहे हैं कि समाज में चारों ओर बहुत बदलाव आ रहा है, लेकिन ये बदलाव जिनकी बदौलत आया है, ऐसे कुछ नारी रत्नों में एक है Sudha Murti. आइए हम उनके बारे में अब देखते हैं। अप्रैल 1974 मीन्स 1974 की बात है। बेंगलुरु में गर्मी पड़ने लगी थी। भारतीय विज्ञान संस्थान संस्थान के परिसर के गुलमोहर के बड़े बड़े वृक्ष लाल रंग के फूलों से लदे झूम रहे थे। computer विज्ञान की कक्षा समाप्त समाप्त कर एक छात्रा हॉस्टल की ओर जा रही थी कि उसकी दृष्टि नोटिस बोर्ड पर लगे एक विज्ञापन पर पड़ी। विज्ञापन माने जिसको हम english में एडवर्टाइजमेंट कहते हैं, या तो gujarati में जिसे जाहिरात कहते हैं, और HINDI में उसका सिनोन समानार्थी वर्ड है इश्तहार। पड़ी। यह विज्ञापन प्रसिद्ध ऑटोमोबाइल कंपनी टेल्को की ओर से नौकरी के इच्छुकों के लिए था। कंपनी को योग्य और परिश्रमी इंजीनियरों की आवश्यकता थी। चौंकाने वाली बात थी छोटे अक्षरों में लिखी अंतिम पंक्ति, महिला उम्मीदवार आवेदन न भेजे। आवेदन मतलब एप्लीकेशन भेजना या तो दरख्वास्त भेजना कि जो किसी भी नौकरी को पाने के लिए कोई भी जो नौकरी इच्छुक है वो भेजता है, या तो gujarati में जिसे हम अर्जी कहते हैं, HINDI में भी अर्जी शब्द स्वीकार्य है, तो वो इसका मतलब होता है आवेदन। तो कम, टेलको कंपनी को मीन्स कि टाटा समूह की एक कंपनी को इंजीनियर की आवश्यकता थी। इसके लिए उन्होंने एक आवेदन पत्र कि जो भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलोर में है, Indian Institute of Science and Technology, उसमें लगाया गया था उसके नोटिस बोर्ड पर। लेकिन वहाँ अंतिम पंक्ति में, उस विज्ञापन के अंतिम पंक्ति में लिखा था कि महिला उम्मीदवार आवेदन न भेजे। अब आगे, उसने एक बार नहीं, दो बार नहीं, हाँ सॉरी, उसने एक बार नहीं दो बार पढ़ा। हाँ यही तो लिखा था। उसे नौकरी की कोई आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि उसे विदेश से स्नातकोत्तर परीक्षा के बाद रिसर्च की डिग्री के लिए छात्रवृत्ति मिलने की पेशकश हो चुकी थी। वह स्वयं भी विदेश जाकर उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहती थी, परंतु यहाँ यह भेदभाव, स्त्री पुरुष में इतनी असमानता, बात उसे पची नहीं। तो यहाँ पर दो तीन शब्द आए। एक तो स्नातकोत्तर में स्नातक प्लस उत्तर, अ प्लस ओ इजकल टू होता है, तो स्नातकोत्तर एक संधियुक्त शब्द है। स्नातकोत्तर में स्नातक के बाद किया जाने वाला अभ्यास, या तो स्नातक के स्नातक माने कॉलेज की पहली डिग्री जिसे प्राप्त कर लेने के बाद क्या जो अभ्यास होता है या तो पढ़ाई होती है उसे स्नातकोत्तर पढ़ाई कहते हैं। रिसर्च माने संशोधन करना। छात्रवृत्ति माने आप जानते हैं स्कॉलरशिप, या तो HINDI में उसका सिमन समानार्थी वर्ड है वजीफा।
पेशकश माने प्रस्ताव, यानी कि वहाँ पर सैंक्शन होकर आ गया था कि उसे जाना है और वह स्वयं भी विदेश पाकर उच्च विदेश जाकर उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहती थी। उसे नौकरी की कोई आवश्यकता नहीं थी, परंतु ये जो भेदभाव था कि महिला उम्मीदवार आवेदन न भेजे, स्त्री पुरुष में इतनी जो भेदभाव उन्होंने टेल्को की आवेदन पत्र में देखा, इससे उनको कुछ अच्छा नहीं लगा और उसके लिए एक मुहावरा यूज़ किया है, बात न पचना। तो बात न पचना माने अविश्वसनीय अविश्वसनीय होना या तो बात गले न उतरना। वह अपनी कक्षा में हमेशा प्रथम स्थान पाती आई थी और computer विज्ञान की कक्षा में पुरुष सहपाठियों में अकेली लड़की थी। योग्य थी, परिश्रमी थी। नहीं, उसे कुछ तो करना ही होगा। इस भेदभाव को सहना उसके बस की बात नहीं। वह इसका विरोध करेगी और डटकर विरोध करेगी। तो आप देख सकते हैं तीसरे पैराग्राफ में एक शब्द आया कि वो पुरुष सहपाठियों में वो अकेली लड़की थी। तो आप जान सकते हैं कि 1974 की बात है, तो 1974 में इंजीनियर के इंजीनियर बनने के लिए पढ़ाई करने वाले बहुत ही कम महिला थी, कम या तो हम कहें कि नगण्य ही थी, क्योंकि इतने सारे पुरुष सहपाठियों में Sudha Murti केवल एक लड़की थी कि जो computer विज्ञान की पढ़ाई कर रही थी। वह योग्य भी थी और परिश्रमी भी परिश्रमी भी थी और इसीलिए वो अपने आप को किसी पुरुष से कम नहीं पाती थी। और ये ये वो कदापि नहीं चाहती थी कि स्त्रियों को पुरुषों के हिसाब से कम पाया जाए या तो लिंग भेद किया जाए। इसलिए उसने सोचा कि वह इसका विरोध करेगी और डटकर विरोध करेगी। डटकर माने खुलेआम मजबूती से इसका विरोध करेगी। उसने अपनी डायरी में आवश्यक सूचनाएं लिखी और तेजी से हॉस्टल की ओर चल दी। उसने निश्चय किया कि वह टेलको के सर्वोच्च अधिकारी को सूचित करेगी कि उनकी कंपनी इस प्रकार का अन्याय कर रही है। उसे उस सर्वोच्च अधिकारी का नाम मालूम तो नहीं था, केवल इतना ही पता था कि टाटा समूह के प्रमुख जेआरडी टाटा है। तो उसने डायरी में जो आवे कुछ उन्हें प्रत्युत्तर देना था किसी प्रकार से, जो ये भेदभाव हो रहा था इस इसको लेकर, इसलिए उसने आवश्यक सूचनाएं लिखी और अपनी हॉस्टल की ओर चल दी। और किसको पत्र लिखना ये पता नहीं था, केवल इतना पता था कि जेआरडी टाटा ये जो टाटा समूह की कंपनी है उनके मालिक है या तो उनके सर्वोच्च अधिकारी हैं। अब आगे उसने एक पोस्टकार्ड लिया और जेआरडी टाटा को संबोधित करते हुए लिखा, आपने भारत में लोहा, इस्पात, रासायनिक पदार्थ, कपड़ा, मशीन के बड़े-बड़े उद्योग लगाए हुए हैं। भारतीय विज्ञान संस्थान की स्थापना में बढ़ चढ़कर अपना योगदान दिया है। सौभाग्य से मैं उसी संस्थान में पढ़ रही हूँ। मैं हैरान हूँ कि टेलको जैसी कंपनी स्त्री पुरुष के बीच ऐसा भेदभाव कर सकती है।
तो उन्होंने टाटा कंपनी के जो चेयरपर्सन है जे आर डी टाटा, उनको संबोधित करते हुए लिखा कि आपने भारत में लोहा इस्पात, इस्पात माने स्टील, स्टील जिसे हम दूसरा कोई शब्द नहीं है, स्टील को स्टील ही कहते हैं, S double S T E double S steel माने लो, इसको english में हम देखना जाए तो आयरन स्टील, तो लोहा माने आयरन, इस्पात माने स्टील। तो उन्होंने लिखा कि ये सारे बड़े-बड़े उद्योग आपने लगाए हुए और इवन ये जो भारतीय विज्ञान संस्था है उसकी स्थापना में भी आपने बढ़ चढ़ कर सहयोग दिया है, वह उसी संस्थान में पढ़ रही है और उसे ये हैरानी हो रही है कि किस तरह से टेलको जैसी कंपनी पुरुष और स्त्री के बीच भेदभाव कर सकती है। देखो यहाँ पर हमें दूसरे कैरेक्टर की भी बात देखने की, इतने बड़े उद्योग समूह के चेयरपर्सन होने के बावजूद जे आर डी टाटा कितने सरल स्वभाव के व्यक्ति थे। दस ही दिन में कंपनी ने उसे तार भेजा। कंपनी के खर्च पर पूना शहर में साक्षात्कार के लिए उपस्थित हो। कंपनी के खर्च पर पूना शहर में साक्षात्कार के लिए उपस्थित हो। साक्षात्कार माने इंटरव्यू, तो उन्हें इंटरव्यू के लिए उपस्थित होने के लिए कहा गया। आवश्यक तैयारी के साथ वह लड़की पूना पहुंची। साक्षात्कार आरंभ हुआ। काफ़ी तकनीकी प्रश्न पूछे गए जिनके वह सही सही उत्तर देती गई। तभी एक बुजुर्ग सज्जन ने स्नेहमयी वाणी में कहा, तुम जानती हो कि हमने महिला उम्मीदवार आवेदन न भेजे क्यों लिखा था? क्योंकि यहाँ फैक्ट्री में मुख्य कार्यस्थल पर किसी महिला को नियुक्त, किसी महिला की नियुक्ति नहीं होती। तुम्हारी जैसी मेधावी लड़कियों को अनुसंधान शालाओं में जाकर कार्य करना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि भाई हम पहले से यहाँ किसी महिलाओं की नियुक्ति नहीं करते, इसलिए आवेदन पत्र में, सॉरी विज्ञापन में ऐसा लिखा गया था। और उनका ये मानना है, उस बुजुर्ग सज्जन का ये मानना था कि जो मेधावी लड़कियां हैं, मेधावी माने बहुत ही तेजस्वी लड़की, मेधा माने बुद्धि, बुद्धिशाली लड़कियों को अनुसंधान शालाओं माने कि रिसर्च स्कूल में जाकर काम करना चाहिए, तो कोई रिसर्च का काम करना चाहिए। लेकिन हमें कहीं से तो शुरुआत करनी होगी, नहीं तो कभी भी कोई महिला आपकी फैक्ट्री में कार्य नहीं कर पाएगी। उसने दृढ़ता से कहा, उस लड़की ने कि जो वहाँ साक्षात्कार के लिए आई थी, उसने दृढ़ता से कहा कि आप ये कह रहे हैं कि भाई हम किसी की नियुक्ति नहीं कर रहे इसलिए हम नहीं कर रहे, तो लेकिन कहीं से तो शुरुआत करनी पड़ेगी। कब तो हमें किसी किसी लड़की को इस कार्यशाला में काम करने का मौका देना चाहिए, नहीं तो फिर ये हो सकेगा कि कोई महिला आपकी फैक्ट्री में कहीं पर भी काम नहीं कर पाएगी, तो ये सामाजिक संतुलन नहीं बनेगा। यहाँ पर उस लड़की की बात ये थी कि सामाजिक संतुलन जो बनना चाहिए वो सामाजिक संतुलन बिगड़ जाएगा, क्योंकि पुरुष जिस तरह से जो काम कर सकते हैं उसी कुशलता से स्त्रियां भी काम कर सकती है, ये उसके कहने का तात्पर्य था। एक लंबे साक्षात्कार के बाद अंत में उस वृद्ध सज्जन ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, यह शुरुआत तुम्ही से की जाती है, बधाई। यानी उन्होंने उस लड़की को महिला या तो अपनी कंपनी में इंजीनियर के रूप में अपॉइंटमेंट दे दी और इसके हिसाब से बधाई भी दी। बधाई माने कांग्रेचुलेशन जिसमें टेलको यानी टाटा में इंजीनियर के पद पर नियुक्त वो प्रथम महिला इंजीनियर थी सुधा कुलकर्णी। सुधा कुलकर्णी का विवाह टेलको में ही कार्यरत श्री नारायण मूर्ति के साथ हुआ। आठ वर्ष तक टेलको के टेलको को अपनी सेवा देने के बाद सन उन्नीस सौ बयासी में उन्होंने अपने पद से त्यागपत्र दे दिया। त्यागपत्र माने इस्तीफा देना या तो रिजाइन देना, और बेंगलुरु में अपने पति श्री नारायण मूर्ति के साथ इन्फोसिस कंपनी खोली। आप जानते हैं इन्फोसिस हमारे भारत की एक बहुत ही बड़ी कंपनी है कि जो computer के क्षेत्र में अपना अग्रिम योगदान दे रही है। दोनों की मेहनत और लगन से इन्फोसिस ने दिन दूनी रात चौगुनी यानी बहुत तेज़ी से उन्नति की। दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति करना मतलब बहुत, ये एक कहावत है, बहुत तेज़ी से उन्नति करना। Sudha Murti उन्नीस सौ छियानवे में इन्फोसिस फाउंडेशन की चेयरपर्सन बनी। उस फाउंडेशन के माध्यम से वे सामाजिक कार्यों में सामाजिक विकास के अनेक कार्य कर रही है। उन्होंने कर्नाटक राज्य के सभी सरकारी स्कूलों में एक एक computer और लाइब्रेरी की योजना बनाई और उसे कार्य रूप दिया। तो अब हमने देखा कि किस तरह से उसने पढ़ाई की, किस तरह से आत्मविश्वास के साथ उसने टेलको के टेलको में इंजीनियरिंग के रूप में कार्य किया, किनके साथ उनका विवाह हुआ और किस तरह से उन्होंने अपनी कंपनी इन्फोसिस की स्थापना की अपने पति के साथ मिलकर, और फिर उसके चेयरपर्सन बनकर जो सामाजिक विकास के कार्य किए वो अब हम देखने जा रहे हैं और उसके उपलक्ष्य में उन्हें जो जो अवार्ड मिले उसकी भी यहाँ पर बात होगी। तो उन्होंने पहला काम यहाँ पर जो दिया गया है, कर्नाटक राज्य के सभी सरकारी स्कूलों में एक एक computer और लाइब्रेरी की योजना बनाई और उसे कार्य रूप दिया। Sudha Murti ने स्वयं को पूर्ण रूप से समाज सुधार के लिए समर्पित कर दिया। बेल्लारी, बीजापुर, हुबली आदि के अस्पतालों को उच्च तकनीकी चिकित्सा उपकरण उपलब्ध करवाए। कांची में कैंसर अस्पताल, औरंगाबाद, बेल्लारी, गुलबर्ग, पट्टुमड़ाई, बेंगलुरु आदि में चिकित्सा सहायता तथा उस्मानाबाद जिला उड़ीसा के कालाहांडी और आंध्र प्रदेश के सूखा पीड़ित क्षेत्र में राहत कार्य करवाए। सूखा पीड़ित क्षेत्र माने जहाँ पर किसी प्रकार की बारिश न हो और आए दिन लोग भूखमरे का सामना करते हो।
उन्होंने अथक प्रयास से कर्नाटक के 800 से अधिक गांवों में computer शिक्षा पर एक एक करोड़ लगाए, सॉरी, उनके अथक प्रयास से कर्नाटक के 800 से अधिक गांवों में computer शिक्षा पर एक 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 करोड़ रुपया लगाया गया और 3000 से अधिक पुस्तकालय खोले गए। उन्होंने गरीब बच्चों की सहायता सहायता दी, उन्होंने गरीब बच्चों को सहायता दी, स्कूलों की इमारत का निर्माण करवाया, अधिकतम अंक लाने वाले बच्चों के बच्चों को छात्रवृत्ति दी और गांवों में लगभग 300 computer वितरित किए। यानी देख सकते हैं कि उन्होंने शिक्षा यानी कि शिक्षण, स्वास्थ्य और भोजन, ये तीन जो महत्वपूर्ण सामाजिक सेवाएं उन्होंने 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 अपना योगदान उसमें पूर्ण रूप से दिया। शिक्षा के लिए आप देखते computer की शिक्षा के लिए computer दिए, लाइब्रेरी खोली, गरीब बच्चों को पढ़ने की सहायता दी, उन्हें छात्रवृत्ति दी ताकि वो पढ़ सके, शिक्षा भवनों का यानी बिल्डिंगों का निर्माण करवाया, सूखा पीड़ित क्षेत्र में काम करा ताकि भूखों को अनाज मिले, और चिकित्सा के क्षेत्र में भी उन्होंने अपना योगदान दिया। ये सारे औजार देकर हॉस्पिटल में जो ज़रूरी तकनीकी सपोर्ट होता है वो देकर उन्होंने से समाज की सेवा की। अब उनका आगे का कार्य, तेरह पुस्तकों की लेखिका Sudha Murti को उनके कार्यों के लिए अनेक पुरस्कार दिया गए। तो Sudha Murti ने तेरह पुस्तक भी लिखी। देख, आप देख सको, देख सकते हो कि हम सामान्य व्यक्ति और असामान्य व्यक्ति को किस तरह से भेद कर सकते हैं। सामान्य व्यक्ति के जिसके पास भी चौबीस घंटे हैं, असामान्य व्यक्ति के जिसके पास भी चौबीस घंटे हैं, वो इतना सारा कार्य कर सकते हैं, समाज सुधार का कार्य कर सकते हैं, अपनी कंपनी खोल सकते हैं, उसका ध्यान रख सकते हैं, साथ साथ तेरह पुस्तक भी लिख सकते हैं। जबकि सामान्य व्यक्ति केवल आठ घंटे का काम करके आठ घंटे सो जाता है और आठ घंटे बिगाड़ डालता है। खैर, आपको मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आप अभी आगे चलकर देश के नागरिक आप है ही, लेकिन एक जवाबदार नागरिक आप बनेंगे। हमारे देश में उत्पादन की बहुत कमी है। इस उत्पादन को बढ़ाने के लिए कार्य करने का जो उत्साह होता है वो आज की पीढ़ी में बहुत कम देखने को मिलता है, और इसी के कारण हम दूसरों पर निर्भर रहते हैं। ये दूसरों पर की निर्भरता यदि हमें कम करनी है तो हमें अपने आप में निर्भर बनना पड़ेगा, और इसके लिए ज़रूरी है कि हम अथक परिश्रम करना सीखें। जो ये Sudha Murti के पास से हमें हमेशा सभी को ये प्रेरणा मिलती है, महिलाओं को तो प्रेरित किया ही है, लेकिन साथ साथ समाज में हर एक को ये प्रेरणा मिलती है कि हम ऐसा अथक परिश्रम हम क्यों नहीं कर सकते।
तो तेरह पुस्तकों की लेखिका Sudha Murti को उनके कार्यों के लिए अनेक पुरस्कार दिए गए, जिनमें प्रमुख है, ये सारे पुरस्कार के नाम आपको याद रखने हैं। कर्नाटक राज्योत्सव पुरस्कार, ओजस्विनी पुरस्कार, मिलेनियम महिला शिरोमणि पुरस्कार, woman of the year 2002 FM radio द्वारा और राजलक्ष्मी पुरस्कार आदि। Sudha Murti ने अपनी उपलब्धियां, उपलब्धियां माने उन्होंने जो प्राप्ति की, जो हासिल किया, उसके अपनी उपलब्धियों से महिलाओं का मार्ग प्रशस्त किया। यहाँ, यहाँ पर प्रशस्त का मतलब है कि खोल देना। जो मार्ग महिलाओं के लिए बंद माना जाता था कि इंजीनियर के रूप में वो काम नहीं कर सकती तो कारखानों में काम नहीं कर सकती, ऐसे कई मार्ग जो उन्होंने उनके लिए बाद प्रतिबंधित थी, वो सब मार्ग उन्होंने खोल दिए। आज इंजीनियरिंग महिला महाविद्यालयों में पढ़ने वाले छात्रों में से 50% संख्या लड़कियों की है। अनेक उद्योगों में मशीनों के बीच लड़कियां कुशलता से कार्य कर रही है। जिस मार्ग पर चलकर Sudha Murti ने अपनी प्रतिभा, लगन और परिश्रम से सफलता की ऊंचाइयों को छुआ, उस मार्ग पर नई पीढ़ी को आगे बढ़ता देखकर वे खुशी से फूली नहीं समाती। यहाँ पर एक मुहावरा आया है, खुशी से फूली नहीं समाती, कुछ मतलब खुशी से फूला न समाना मतलब होता है अत्यधिक अत्यधिक प्रसन्न होना। महिलाओं की सफलता पर वो कह उठती है, हमारा मार्ग कठिन अवश्य है किंतु चलना ज़रूरी है, क्योंकि यदि हम चलते रहेंगे तभी हम मार्ग की या तो लक्ष्य की प्राप्ति करते रहेंगे। तो इस प्रकार यहाँ पर ये जो लेसन नंबर एट है वो खत्म होता है। Sudha Murti किस तरह से पूरे समाज के लिए एक प्रेरणा मूर्ति बने हुए हैं, उसके बारे में यहाँ पर संकलित रूप में बहुत ही छोटा सा रेखा चित्र या तो छोटी सी बात उनके बारे में बताई गई। सारे क्वेश्चन आंसर एक्सेप्ट ये एम सी क्यूज, क्योंकि वह आप, आप आराम से बहुत इजीली टेक्स्ट बुक पढ़कर उसमें से ढूंढ सकते हैं। बाकी जो बड़े प्रश्न है और एक मार्क के प्रश्न है, एक्सरसाइज टू थ्री फोर के प्रश्न मैं आपको पीडीएफ के माध्यम से भेज रहा हूँ प्रश्न के उत्तर। फिर ये जो पर्यायवाची शब्द है, विलोम शब्द है, भाववाचक संज्ञा है, मुहावरे का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग मैं आपको समझा चुका हूँ और कहावत का अर्थ वो भी मैं समझा चुका हूँ। तो पर्यायवाची शब्द यदि आप सुनना चाहे और याद रख लो तो, तो हम देखते हैं पर्यायवाची शब्द क्या क्या है। तो परिसर माने प्रांगण या तो आंगन, शुरुआत माने आरंभ, मेहनत मीन्स परिश्रम, सूखा मीन्स जहाँ पर अकाल पड़ता हो, अनुसंधान माने खोज करना या तो संशोधन करना, और पुरस्कार मतलब इनाम। फिर विलोम माने कि विरोधी शब्द, आवश्यक तो अनावश्यक, सौभाग्य दुर्भाग्य, उपस्थित अनुपस्थित, सज्जन दुर्जन, अपना पराया, उच्च नीच या तो न्यूनतम, न्यूनतम लिखना क्योंकि नीच में फिर उच्च नीच का बन जाता है, इसलिए उच्च तो न्यूनतम, सॉरी उच्च तो निम्न, सॉरी सॉरी सॉरी, उच्च निम्न, अधिकतम न्यूनतम। उच्च मतलब निम्न और अधिकतम का विरोधार्थी न्यूनतम, उच्च का विरोधार्थी निम्न, उच्च का विरोधार्थी निम्न। तीन बार बता रहा हूँ क्योंकि मैं एक बार गलत गलत कर बोल गया। उच्च का विरोधार्थी निम्न, अधिकतम का न्यूनतम। फिर भाववाचक संज्ञा बनाइए तो अधिक तो अधिकता, सफल तो सफलता, आवश्यक आवश्यकता, असमान असमानता, पुरुष से पौरुष और स्त्री से स्त्रीत्व। तो यहाँ पर बाकी के जो विरुद्ध मुहावरे वो सब दिए गए। यहाँ पर ये लेसन समाप्त होता है। आशा रखता हूँ कि आप अपने सी डब्ल्यू में लिख रहे होंगे। ये सारे लेसन सात तक आप लिख चुके हैं। जो मैंने पहले बताया था कि मैं जब देखता हूँ YOUTUBE खोल कर तो मुझे पता चलता है कि कितने लोगों ने वीडियो सुना है या तो देखा है, लेकिन बहुत ही मायूसी प्राप्त होती है क्योंकि बहुत कम विद्यार्थी है कि जो वीडियो को सुनते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। मित्रों, आप दसवीं कक्षा के विद्यार्थी हैं, आपकी आलस आपके लिए बहुत नुकसानदायक सिद्ध हो सकती है। मेहरबानी करके आप जो कुछ भी समझाया जा रहा है वीडियो के माध्यम से उसे पढ़े और समझने की कोशिश करें और प्रश्नोत्तर लिखकर अपने आप को तैयार रखें परीक्षा के लिए। Thank you, all the best.